दिल्ली प्लीज के जोईन कमेशनर देवेश चंद शुर्वार्स तो पोजे और मैडल विनर्स को सम्मालिक किया बारश सर्मा ने इस इवेंट में 30 क्लेवर्स शुट करके सिल्वर मैडल हासिल किया रुद्राश के पिताव विनिज चोप्रा भी ट्रेप शुटिंग में हाथ आजमा चुके हैं लेकिन उनको काम्याबी नहीं मिल पाई अब वो अपने बेटी को सुटिंग चेंपियन बनाकर इसके जरी अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं इसके लिए बिनिज चोप्रा दीलो जांसे महनद कर रहे हैं रोज कई घंटे तक वो रुद्राश को और निस्याने वाजी के ट्रेनिंग कराते हैं इसी का नतीजा है कि स्रिफ दो महीने के ट्रेनिंग में रुद्राश के बड़े बड़े निसाने वाजो के आकर सुटकात के द्रुपन गया है दिली इस्टेर शूटिंग चेंपियंशिप के स्वाट गन मुकाबलों के पद वीत्र समारों का उद्गाटन दिली प्रीस के जोयन कमिस्टर देवेज चेंद्र स्रिवास्तों ने दो गोली चला कर किया इस प्रतियुगिता में शायद हमात्मिर हस्वर्दर साम्याशी गोरी सी, सुविर राज, सर्माक्रिती, गुप्ता मयंग हर्क्रित सी, मंडला और कविर शर्माने गोल्ड मेडल जीते देवेज चेंद्र स्रिवास्तों ने सभी गोल्ड मेडल जीता है स्टेट चैंप्मेंशिप में, मैं दो महिने से प्राक्टिस करता हूँ, मैं रोज रोजाना आठ गंटे प्राक्टिस करता हूँ, मेरे पापा ही मेरे कोच है और वो मुझे रूटीन में सब कुछ करना सिखाते हैं, गोल्ड मेडल और मैं अगला टारगेट गोल्ड मेडल नैशनल में है, और फिर ऑलम्पिक में मैं गोल्ड भी लाना चाहता हूँ, कितने घंटे रोजाना प्राक्टिस करता हूँ, मैं रोजाना आठ गंटे प्राक् और देश के लिए मेडल जीत हूँ, मगर मेरा फैसला बदला, जब ये 12 प्लस हो गया, 12 साल के उपर मैंने इसको ट्रैप शूटिंग सिखाई, जिस हिसाब से इसने पिक किया, दो महिने की ट्रेनिंग बाद इसने गोल्ड मेडल लिया है, डेली स्टेट चैंपियंशिप प बहुत अच्छा स्कोर है, ये सीनियर मेन काटेगरी में भी फिफ्ट पॉदीशन पे स्टैंड कर रहा है, हमारा अगला टारगेट नाशनल गोल्ड लेना का है, और इसका सपना जो मैं पूरा करके रहूंगा, वो है अलम्पिक गोल्ड, कोशिश में कोई कमी नहीं रखी ज डेडिकेटेड बच्चे और भी हों, तो वो देश के लिए बहुत गोरव प्राप्त करके ला सकते हैं,